जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका आपके अपने YouTube channel Job Mantra में। दोस्तों, अगर चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हो तो चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करें, क्योंकि दोस्तों शिक्षा और मौसम से संबंधित पल पल का अपडेट हम आपके लिए लाते रहते हैं। खासकर दोस्तों मौसम विभाग का जब भी अलर्ट आता है तो हम आपके लिए लेकर के वीडियो हाजिर हो जाते हैं। दोस्तों हमने फानी तूफान को लेकर पूरा कवरेज आपको दिया था, दस दिन या पंद्रह दिन पहले भी हमने बता दिया था। जैसे जैसे मौसम विभाग का अपडेट आता रहा हमने आपको बताया, सतर्कता के लिए भी कई मैसेज जारी हुए, कई केंद्र सरकार राज्य सरकार द्वारा जो जो सुविधाएँ प्रोवाइड करवाई गई वो हम आप हमने आपको बताई। तो दोस्तों अगले 48 घंटे में भयंकर तूफान आने के पूरे चांसेस लग रहे हैं। तो दोस्तों इस वीडियो में हम पूरा जानने वाले हैं कि कब क्या तूफान किस क्षेत्र में आने वाला है, पूरे भारत के बारे में हम जानने वाले हैं। तो वीडियो को लास्ट तक जरूर देखिएगा। साइक्लोन फानी छत्तीसगढ़ के कुछ हिस्सों में चल सकती है आंधी, मौसम विभाग ने जारी किया अलर्ट। मौसम विभाग की माने तो कुछ इलाकों में बिजली गिरने की भी संभावना है। दोस्तों बताना चाहूँगा आपको अपने इलाके के अगर जानना है मौसम कैसा रहेगा तो हमारे को कमेंट करके आप पूछ सकते हो और चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन प्रेस कर ले, वो जिससे नोटिफिकेशन आपको आ जाएगा, उसके बाद में भी आपको न्यूज़ मिल सकती है। चक्रवाती तूफान फानी का असर शनिवार को छत्तीसगढ़ पर दिख सकता है। मौसम विभाग के माने तो सूबे की कई इलाकों में फानी की वजह से तेज आंधी तूफान आ सकती है और फानी को लेकर मौसम विभाग ने अलर्ट जारी कर दिया है। मौसम विभाग की माने तो कुछ इलाकों में बिजली गिरने की भी संभावनाएं जताई जा रही है। फानी के कारण कुछ जिलों में बारिश भी हो सकती है। मौसम वैज्ञानिक पी एल देवांगन का कहना है कि फानी तूफान अपने साथ नमी लेकर आया था, जिसका प्रभाव अभी भी छत्तीसगढ़ पर है। इस वजह से तापमान में तीन से चार डिग्री की कमी आई है। वहीं मध्य प्रदेश और महाराष्ट्र में इलाकों में लू चल सकती है। ये गर्म हवाएं अभी छत्तीसगढ़ की तरफ आ रही है। इस लिहाज से मंगलवार या बुधवार तक प्रदेश में लू चलने की संभावनाएं बन रही है। अभी तापमान में मिला जुला असर है, लेकिन रविवार तक तापमान में बढ़ोतरी हो सकती है। छत्तीसगढ़ की तरफ आ रही है, इस लिहाज से मंगलवार या बुधवार तक प्रदेश में लू चलने की संभावना बन सकती है। तो मौसम विभाग पीएल देवांगन का कहना है कि फानी तूफान बंगाल तक पहुंच गया है। फिलहाल ये तूफान थोड़ा कमज़ोर हो गया है, अब ये तूफान कमज़ोर होता जाएगा। छत्तीसगढ़ इस तूफान का प्रभाव लगभग खत्म हो गया है, लेकिन फिर भी इस तूफान के कारण शनिवार शाम तक छत्तीसगढ़ को लेकर कुछ इलाकों में हल्की बारिश हो सकती है। वहीं कुछ इलाकों में 50 किलोमीटर प्रति घंटे या उससे अधिक की गति की हवाएं भी चल सकती है। बता दें कि शुक्रवार को शाम को राजधानी रायपुर में फानी तूफान का असर देखने को मिला था। रायपुर सहित राज्य के कई इलाकों में तेज आंधी की वजह से काफ़ी नुकसान भी हुआ था। तो दोस्तों आप किस राज्य या किस सिटी के रहने वाले हो, अगर वहाँ का आप मौसम का जानना चाहते हो कैसा मौसम वहाँ पे रहेगा, तो दोस्तों आप कमेंट करके भी हमसे पूछ सकते हो। और साइक्लोन फानी का असर आपको बता दिया मैंने, छत्तीसगढ़ में थोड़ा देखने को मिल सकता है, बंगाल में देखने को मिल सकता है, लेकिन दिल्ली, राजस्थान, उत्तर प्रदेश में बूंदाबांदी हो सकती है, लेकिन लू लू भी दिन में चल सकती है, क्योंकि वहाँ पर फानी तूफान का असर बहुत कम देखने को आपको मिलेगा। तो अब जो भी अपडेट आएगा पूरे भारत का, मौसम विभाग का, किसी भी राज्य का, तो हम आपके लिए लेकर के फिर से हाजिर होंगे। तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय, जय हिंद, जय भारत।